नमस्कार दोस्तों, देख रहे हैं UNSTRIXX। आज हम बात करने वाले हैं मोस्ट Important Appointments के बारे में, जो Important Appointments March 2021 में हुआ था, मतलब, अ, 2021 साल का कौन-कौन से अपॉइंटमेंट होगा, अ, ये Important Appointments, अ, उसका नेम ऑफ द पर्सन और डेजिग्नेशन के साथ हम बताने वाले हैं। याद रखिए इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ important name, person of the name and designation बताएंगे। इसके अलावा उसके एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिया नहीं जा सकता क्योंकि बहुत वीडियो लंबा हो सकता है, क्योंकि ये अगर मैं इस ही बात पे बात करूं तो 8 से 10 मिनट लग जाएगा। इसके अलावा अगर इन्फॉर्मेशन देने लग गया हूं तो बहुत सारे टाइम चला जाएगा, इसलिए सिर्फ Important Appointments के बारे में बता रहा हूं। पहला जो नाम आता है शरद गोलांकी। शरद गोलांकी, गोकलांकी, अ, कौन है ना? President of CTO and AU small finance bank का शरद गोकलांकी को बनाया गया है। इसके बाद आता है Matam Venkata Rao, MD and CEO, managing director और सीईओ बने हैं central bank of India. Central bank of India CBI का मैनेजिंग डायरेक्टर और एमडी बने हैं कौन? Matam Venkata Rao. Arun Kumar Singh, Arun Kumar Singh chief secretary of Bihar. अगर बात करें किसी भी स्टेट की, वहां पर चीफ मिनिस्टर और गवर्नर का नाम हर वक्त मैं बोलता रहता हूं, करके जाइए। तो चीफ मिनिस्टर और गवर्नर कौन है या कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बता सकते हैं। इसके बाद आता है प्रमोद चंद्र मोदी। प्रमोद चंद्र मोदी को पीसी मोदी भी कहा जा सकता है। ये सीबीडीटी का चेयरमैन बने हैं। इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये। CBDT central board of direct taxes, इसका चेयरमैन बने हैं प्रमोद चंद्र मोदी। इसके बाद आता है वाइस एडमिरल अजेंद्र बहादुर सिंह, वो flag officer, commanding in chief officer बने हैं ईस्टर्न नेवल कमांड का, ठीक है, याद करके जाइए। जगदीप भटनागर की बात करें तो पीआईबी मतलब principal of director general of press information bureau, PIB का मतलब है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, उसका डायरेक्टर जनरल बने हैं। कुलदीप सिंह, आपको याद ही होगा, कुलदीप सिंह आए हैं additional charge of DG, district general पद पे आए हैं, डीजी पद पे। CRPF central reserve police force का डीजी पद, एडिशनल चार्ज ऑफ डीजी पद पे आए हैं कुलदीप सिंह। ओके, तो बात करते हैं नेक्स्ट की, Manpreet Vohra. Manpreet Vohra Indian high commissioner of Australia बने हैं। किस देश का? ऑस्ट्रेलिया का। ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करें तो, अ, कैपिटल है कैनबेरा और इसका जो करेंसी है वो है डॉलर। और इसका जो प्राइम मिनिस्टर होगा वो स्कॉट मॉरिसन होगा। आप याद करके जाइए, किसी भी स्टेट का, किसी भी देश का अगर नाम आए तो ये सब करना ही करना पड़ता है, स्पेशली कैपिटल और करेंसी तो करना ही पड़ता है। बात करें, अ, जो स्पेशलिस्ट बॉक्सर है मैरी कॉम, वो चेयरपर्सन बने हैं एआईबीए का। एआईबीए का मतलब है all India boxing association, champion and veterans committee का चेयर-, चेयरमैन, चेयरपर्सन बने हैं। इसके बाद आता है माइकल फिलिप, ये कौन बना है? Vice chairman of AIBA. A chairperson बने हैं मैरी कॉम और वाइस चेयरमैन बने हैं माइकल फिलिप। ओके, आप बात करते हैं तरुण बजाज की, स्टार मार्क्स रहेगा, additional charge of revenue secretary, revenue secretary का एडिशनल चार्ज उनको मिला हुआ है। इसके बाद आता है G R Chintala, chairman of Asia Pacific rural agriculture credit association, जिसको A P R A C A भी कहा जा सकता है, उसका हाल ही में चेयरमैन बने हैं। इसके बाद आता है लिगिन नरोना, ये बने हैं यूनिप, यूएनईपी मतलब S असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ जनरल की कहाँ का का यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम जो न्यूयॉर्क में है, इसका हेडक्वार्टर है, उसका असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल बने हैं। याद करके जाइए, यूएनईपी का मतलब यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम का जो हेडक्वार्टर है वो है नाइरोबी। कहां पर है? नाइरोबी। और यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है उसका जो हेड ऑफिस है वो है न्यूयॉर्क, याद करके जाइए। इसके बाद आता है Rohit Sharma, brand ambassador of Glenmark pharmaceutical limited, बहुत ही फेमस क्रिकेटर है, हिटमैन के नाम से आप आ, सभी इनको जानते हैं। इसके बाद आता है Naureen Hasan, first vice president and chief operating officer of the Federal Bank of India. Federal Reserve Bank जो है उसका जो नौरीन हसन उसका वाइस प्रेसिडेंट बन चुके हैं। तीरथ सिंह रावत रावत बने हैं चीफ मिनिस्टर, उत्तराखंड के नए चीफ मिनिस्टर बने हैं, याद करके जाइए। और इसके अलावा उत्तराखंड से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बोलूंगा, उत्तराखंड का समर कैपिटल है जो है वो है गैरसैंण, अब याद करके जाइए। और उत्तराखंड का जो गवर्नमेंट जो स्कीम निकला है या फिर उत्तराखंड का कोई प्रोजेक्ट निकला है वो तो अच्छे से करके जाइए, current affairs में बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। दीपिका पादुकोण ने इंपॉर्टेंस रहेगा क्योंकि बहुत ही फेमस एक्ट्रेस है, ब्रांड एम्बेसडर बने हैं plant based nutrition based Oziva. Okay, Pallab Mahapatra MD and CEO बने हैं एसेट्स रिकॉग्निशन कंपनी लिमिटेड का, ठीक है। GP Samant chief statistician chief statistician of India, chief statistician of India बने हैं GP Samant. Union minister Anurag Thakur वो बने हैं कैप्टन ऑफ टेरिटोरियल आर्मी, याद करके जाइए टेरिटोरियल आर्मी का कैप्टन बने हैं union minister Anurag Thakur. Thomas Bach president of IOC, IOC का मतलब है international Olympic committee, international Olympic committee का जो प्रेसिडेंट है वो है थॉमस बच। इसके चलते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ। गिरीश चंद्र मुर्मू, ये सीएजी है इंडिया का प्रेसिडेंट प्रेजेंट में। कौन है ये सीएजी, फुल फॉर्म क्या है? सीएजी का मतलब है controller and audit general. Girish Chandra Murmu बहुत ही वीवीआई टॉपिक रहेगा। ये हाल ही में चेयरमैन आए हैं, चेयरमैन पद पे panel of external auditors of the United Nations के पद पे आए हैं, ठीक है। याद करके जाइए, ये सीएजी बहुत सारे एग्जाम में अभी तक पूछा जा चुका है और आगे भी पूछा जा सकता है। Deepak Mishra, director and chief executive of Indian Council of Research on International Economic Relation, मतलब आईसीआरआईईआर का डायरेक्टर ऑफ चीफ एग्जीक्यूटिव बने हैं। Hardeep Singh Brar, definitely national head and sales marketing of Kia Motors, Kia Motors का नेशनल हेड बने हैं। Union minister Prahlad Singh Patel, definitely union cabinet minister से बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये हेड कमिटी जो बने हैं ये है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेड ऑफ द कमिटी बने हैं, डेफिनेटली याद करके जाइए। डॉक्टर एस के सिंह, ये head of three member committee review medical arrangement of the Haridwar Kumbh Mela का जो हाल ही में हुआ था, उनका तीन तीन मेंबर का कमेटी में वो उस उनको हेड किया गया है। इसके बाद आता है एच के मित्तल, ये भी हेड ऑफ द कमेटी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का executive monetary startup by India seed fund scheme का हेड बने हैं, ठीक है। इसके बाद आता है कपिल देव, बहुत ही बड़ा नाम है, board member of professional golf tour of India PGTI, इसका जो मेंबर बने हैं board member. Union minister doctor Harshvardhan, आप हाल ही में जानते होंगे क्योंकि 2020 साल से दो नाम लगातार हम बोलते जा रहे हैं कि हमारा गवर्नमेंट का जो हेल्थ मिनिस्टर है वो है हर्षवर्धन और हु का जो डायरेक्टर जनरल है वो है टेड्रस एडनम। याद करके जाइए, दो में से कोई भी एक पूछा जा सकता है। Chairman of stop of TB partnership board का बने हैं अजय माथुर, डायरेक्टर जनरल बने हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस। याद करके जाइए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेड ऑफिस कहां पर है? इंडिया पर है, ठीक है, गुरुग्राम पे है। एक इसके बाद आता है लेफ्टिनेंट जनरल डीपी पांडे, ये कश्मीर बेस्ड 15 कॉप्स का कमांडर बने हैं। इसके अलावा M A Ganapati director general पद पे आए हैं नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का। Kuldeep Singh director general CRPF, CRPF अभी मैं करा चुका हूं आपको। अजिंक्य रहाणे, क्रिकेटर अजिंक्य रहाणे की अगर बात करें, ब्रांड एम्बेसडर बने हैं neo growth credit private limited का। इसके बाद आता है समिया सुलुहू हसन, वो first women president of Tanzania. Tanzania का पहला वोमेन प्रेसिडेंट कौन है? सामिया साहुलालू हसन। अपर्णा चिनापदा ये बने हैं chief product officer of Robinhood का, ठीक है। इसके बाद आता है Dattatreya Hosabale, general secretary of Rashtriya Swayamsevak Sangh, जो आरएसएस बोला जाता है, उसका जनरल सेक्रेटरी बने हैं। इसके अलावा थोड़ा बहुत और भी है। Arindam Bagchi, Arindam Bagchi official spokesperson of the Union Ministry of External Affairs बने हैं। मार्क रूटे प्राइम मिनिस्टर बने हैं नीदरलैंड का, ये फोर्थ टर्म का टर्म का इनका जो स्कीम है ये फोर्थ बार के लिए आए हैं। इसके अलावा आता है justice N V Ramana, chief justice of India बने हैं। Next chief justice of India कौन है? ये बहुत सारे एग्जाम में आ, आ सकता है, इसको वीवीआई स्टार मार्क दे रहा हूं। Vivek Murthy surgeon general US president Biden's administration का सर्जन जनरल बने हैं अभी। Sanjeev Kumar chairman of airport authority of India AAI, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, संजीव कुमार के नाम याद करके जाइए, चेयरमैन अथॉरिटी ऑफ इंडिया में कौन है? Sanjeev Kumar. Atish Chandra chairman MD of food corporation of India FCI, food corporation का चेयरमैन और एमडी हाल ही में बने हैं अतीश चंद्र, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा वीवीआई। सौरभ गर्ग ये हाल ही में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ बने हैं, कौन का? U U I D I मतलब unique identification authority of India, जो आधार कार्ड का ऑफिस है, आधार कार्ड का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बने हैं, सीईओ बने हैं कब? सौरभ गर्ग। ओके, इसके अलावा Anish Shah MD and CEO आए हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा के ऑफिस में एमडी और सीईओ बने हैं। और दानिश सागाउ न्यूगेशो प्रेसिडेंट बने हैं रिपब्लिक ऑफ कांगो के, ठीक है, याद करके जाइए रिपब्लिक ऑफ कांगो के बारे में। इसके बाद याद आता है doctor H R Nagendra to the head expert committee to potential yoga and productivity of the enhancing tool for the population के हेड बने हैं। निलय स्वामी स्वाहानी, Nilay Sohani Andhra Pradesh state election commissioner बने हैं। आंध्र प्रदेश में जो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर है वो है नीलम सोहानी। सोमा मंडल जो चेयरपर्सन है standing confederation of public enterprise scope का। इसके अलावा डेफिनेटली आप बता सकते हैं सोमा मंडल को किस पद पे चेयरपर्सन, कौन से टर्म, कौन सी कंपनी का चेयरपर्सन पद पे बैठाया गया है। इसके बाद आता है प्रदीप कुमार दास की बारी, जो वाइस चेयरमैन रहे हैं standing conference of public enterprise. मतलब स्कोप का चेयरपर्सन की अगर बात करें शोमा मंडल और वाइस चेयरपर्सन की बात करें तो प्रदीप कुमार दास। तो ये था मार्च, पूरा मार्च 2020 का।
ये था पूरा मार्च 2020 का Important Appointments. इसके बाद आएगा अप्रैल 2020 का Important Appointments. अगर आप हमारे कुछ वीडियो नहीं देखे Static GK का, बहुत सारे इंपॉर्टेंट ओरिएंटेड क्वेश्चंस करवा रहे हैं, तो ये दोनों वीडियो आपके सामने है। इस वीडियो को क्लिक करके देख लीजिए, आप टेस्ट कर लीजिए आपका नॉलेज कैसा है Static GK के बारे में। दिखाई देते हैं दूसरी वीडियो में। धन्यवाद।